अगला पड़ाव जलतक संभल के ब्लॉक अस्मोडी में सी नंदपूर बीटा गाउं पहुचा। लगभग 36,000 के अवादे वाला यह गाउं जिला मुख्याली से 65 किलोमेटर दूर तो वहीं ब्लॉक से 8 किलोमेटर दूर है। बर्तमान में गाउं के प्रधान नरिंदर सिंग के द्वारा गाउं में विकास काते बहतर ढंक से कराये जा रहे हैं। लगभग 16,000 बोटर वाला यह गाउं विकास के पटपर अग्रिशर है। गाउं में लगभग 700 रासंकार धारक हैं। बात अगर सिक्षा के इस्तर की की जाए तो गाउं के जूनियर एवं प्राइमरी विध्याले में लगभग 280 बच्चे सिक्षा ख्रेंड करने आ रहे हैं। गाउं में पेजो लापुडती विविस्था दुरुस्त करने के लिए 29 हैंड पंप लगवाए गए हैं। साथी विधुद विवस्था दुरुस्त करने के लिए 200 विधुद पोल, 6 विधुद ट्रांसफार्मर पर 3 सोलर लाइट भी लगवाई गई हैं। बहीं बात अगर विकास काट्यों की की जाएं तो बरतमान पुर्धान वारा गाउं में 20 सीसी टाइस रोड, खड़ंजा, पानी निखासी के लिए नाली, स्कूल में वरमत काजयर, बाई स्कूल में सोचालने का निर्वाण भी कराया गया है। साथी बरतमान पुर्धान के देखरेक में गाउं में स्वच भारत मिशन के तहट, एक्षो तरानवे इजजद घर वब पुर्धान मंतरी आवाज योजना के तहट, तेरा आवाज का भी निर्वाण कराया गया है। इसी के साथ ABPS News Team से बात करते हुए ग्राम पुर्धान ने गाउं में सिसी टायर्स रोड, पाली निकासी के लिए नाला, खड़नजा, आंगनवाडी केंद्र, पंचायत घर, स्वास्ते केंद्र, प्रधान मंतरी आवाज योजना के तहट, 40 आवासों के भी निर्वाण के म पंचायत में हमने सिसी टायर्स नाली हैट पंपरी वोर् और सौचाल स्कूलों में सौचाल निर्वार का राया है और जो भी हमारे पैसा आया था वो समस्त्र तरीके से हमने यूज किया और हमें जो अबाएक कार्र रह रहे हैं गाहों में एक आंगनवाडी केंद्र की ज्य जादा कोई भी सुवीदा तिक सा संभने गाउंवें नहीं है इसकी जादा परसानी है और हमने अपने ग्राम पंचाइट में 13 आवास और 193 नहीं अब आवास कंपलीट हो चुके हैं तेरा कर और हम फरकार से यहां रखते हैं कि हमारी ग्राम पंचाइट को जादा जादा वहाएं कि उनमत परसानी आ रही है और उनके हालत बहुत जादा खराब अभी तो लोग निकल भी पा रहे हैं लेकिन बारिश के टैम में तो बिल्कु नरेंदर सिंग जी ने यहां अच्छा काम बढ़ गया बिना भेतवा पूंड के वह अच्छा काम बढ़ा रहे हैं